जै माकाली आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मित्रू कोई भी वश्यकरण को उपा या फिर कोई भी तोड़का जो आप योटूब पर देखते हैं वह तभी काम करता है जब आप पूर विश्वास के साथ उसे करे क्योंकि जो मंत्र की सक्तिया होती है और जो तंत्र क्रियाय होती है उसकी सक्तिया पूर्ण रूप से आपके विश्वास को उपर निर्भर करती है अगर आपने विश्वास करके कर लिया तो निस्चित तोर पर वहां आपको संपूर्ण फल देगा आज मैं आपको बहुत ही सक्तिसाली संभोग मंत्र बताऊंगा बस आप इसे विश्वास के साथ केजिए और जिसके पास कर देंगे अर्थात जिस इस्त्री के लिए इस विधी का प्रयोग करेंगे वह आपको मना नहीं कर पाएगी चाहे कितना भी कठोर हो या पत्थर दिल हो तो सबसे पहले आप यह चीज ध्यान में रखिएगा कि इसका गलत प्रयोग ना करें अन्यथा इसके जिम्मदार आप ही होंगे या सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके साधी सुदा जिन्रगी में अन्मन हो रही है किसी कारण वस से वह अपने प्यार को वह सुख नहीं ले पा रहा है इसलिए तो इस विधी को करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ चीजों का पालन करते हुए जाना है इस विधी को आप सिर्फ अमावश्य या पूरीमा की समय और रात्री में ही कर सकते हैं इस विधी को रात में दस बजे के बाद और बारा बजे से पहले करना है दोनों में से कोई भी दिन में ध्यान लीजेगा मित्रों इसके लिए आपको कुछ समाग्रियां चाहिए होगी एक गुलाब का फोल चाहिए और उस इस्तरी का फोटो चाहिए उसको आपको लेकर इस्तरी के फोटो के सामने गुलाब का फूर रखना है और रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र को 521 बार जाब करना है 521 बार जो मंत्र आपको जाब करना है वा इस प्रकारे उसे ध्यान से सुनिये बस इतना आपको जाब करना है यह मंत्र की सक्ति इतनी जादा है कि आप जब यह विधी करते रहेंगे तब ही उसके दिल में बेचैनी हो जाएगी और काम भावना उत्पन्न होने लग जाएगा जिस इस्त्री के पास आप यहाँ विधी करेंगे और उसके बाद इस विधी को कर लेने के बाद आपको उस गुलाब को अपनी जेब में रखे रहना है चाहे कहीं भी रहे या फिर किसी भी जगर रहे वह आएगी ही आपके पास मित्रो इस विधी के गलत प्रयोग ना करें और अधिक जानकारी के लिए मैसेज कर सकते हैं जै माकाली